Hello friends, welcome to G K study. तो आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं H P police constable exam दो हज़ार उन्नीस के बारे में, ठीक है। तो देखिए, मैक्सिमम जो प्लस टू वाले हैं उन्होंने इस एग्जाम को फिलअप किया है, जो कि हिमाचल प्रदेश पुलिस में जाना चाहते हैं। तो अप्रॉक्स तिरासी हजार जो कैंडिडेट ने है इस बार पुलिस के फॉर्म फिलअप करेंगे, तो आपका कंपटीशन जो है वो तिरासी हजार के साथ है। तो ऐसे में सीटें आपको पता ही है एक हजार तिरसठ अगर टोटल वॉल्यूम है, और तिरासी हजार में से एक हजार तिरसठ बहुत छोटा नंबर है, ठीक है। तो इस इस नंबर में आने के लिए क्या है, आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, आपकी स्ट्रेटेजी जो होनी चाहिए वो अच्छी होनी चाहिए, हार्ड वर्क के साथ आपका स्मार्ट वर्क भी यहाँ पर काम करेगा, ठीक है, अगर आप पहली बारी में क्लियर होना चाहते हो, ठीक है। उससे पहले बात एक चीज कर लेता हूं मैं कि जिन क्या फिजिकल कम है, यानी कि जो फिजिकली थोड़े वीक हैं, ठीक है, चेस्ट वगैरह आपकी रनिंग वगैरह हो गई, ठीक है, तो उसको जरूर एक बार सुधार लीजिएगा, ठीक है। अभी आपके पास टाइम है, जैसे ही इलेक्शन होंगे आपकी डेट्स वगैरह आ जाएंगी, कब किसी भी टाइम आपका फिजिकल हो सकता है। तो जितना भी आपके पास टाइम है अपनी रनिंग तेज रखिए, ठीक है, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। चेस्ट वगैरह आप फिजिकल एक्सरसाइज वगैरह कीजिए अगर आपको चेस्ट में लगता है। हाइट का यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि देखिए सबसे पहले क्या होता है, वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो जो सुनना चाहते हैं, ठीक है, ये स्पेशली उन्हीं के लिए वीडियो है। सबसे पहले आप जब भी ग्राउंड में जाते हो तो आपकी हाइट और चेस्ट होती है, ठीक है। अगर आपकी हाइट छोटी होती है तो आपको वहीं पर आउट कर दिया जाता है, ठीक है। तो अगर आपकी हाइट छोटी है तो वैसे भी आपने फॉर्म नहीं भरा होगा, बट हाइट आपकी क्लियर होगी तो अपनी चेस्ट जरूर रखिए जितनी भी आपकी मेंशन की गई है, और रनिंग आपकी प्रॉपर रखिए। अगर आपको और हाई जंप और लॉन्ग जंप वगैरह अगर आपको पता है आप ग्राउंड क्लियर कर सकते हो, ठीक है, बिल्कुल अच्छे तरीके से, तो अपनी रिटर्न की तैयारी में शुरू हो जाइए। और जिनको पता है कि ग्राउंड नहीं क्लियर कर सकते वो भी अपने ग्राउंड की प्रैक्टिस अच्छे से कीजिए और साथ साथ रिटर्न की भी प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि ग्राउंड अगर आपका क्लियर हो जाता है, ठीक है, बहुत कम टाइम आपको मिलता है और उस टाइम में आप पूरा सिलेबस कवर नहीं कर पाते। तो आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कंप्लीट सिलेबस के बारे में बिल्कुल डिटेल के साथ कि क्या क्या आपको कवर करना है, कैसे कैसे कवर करना है और किस तरह से आप बेस्ट वे में तैयारी कर सकते हो, ठीक है। देखिए दो तरह से तैयारी होती है, एक होती है आपकी कोचिंग से, बहुत से लोग कोचिंग ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है, बुरी बात नहीं है, ठीक है। और कुछ होते हैं जो सेल्फ स्टडी करते हैं या फिर उनके पास कोचिंग के लिए पैसा नहीं होता है। कोचिंग में एक खास बात क्या होती है, ठीक है, एक तो आपकी होती है टाइम मैनेजमेंट, ठीक है। मेन रीजन कोचिंग जाने का यही होता है कि आपकी टाइम मैनेजमेंट होती है और एक आपको प्रॉपर गाइडेंस मिल जाती है कि इस डायरेक्शन में जो है आपको वर्क करना है और इस तरह से आपको तैयारी करनी है। अब मान लीजिए आप कोचिंग जा रहे हो तो ऑब्वियस बात है आप पढ़ोगे ही बैठ के, ठीक है, जब आपके सारे जो साथ वाले हैं वो पढ़ रहे हैं। घर में क्या होता है, मूड बना तो बना, नहीं बना नहीं बना, अभी नहीं पढ़ूंगा शाम को पढ़ लूंगा, और वो शाम कभी नहीं आती है, ठीक है। तो ये चीज होता है, अगर आपने थोड़ा सा अपने में मॉडिफाइड कर लिया कि हाँ मुझे सिलेक्ट होना है इस बार, मुझे पुलिस कांस्टेबल में लगना ही लगना है, ठीक है, तो अगर आप सेल्फ स्टडी भी करते हो, ठीक है, तो भी आप क्लियर हो जाओगे, ठीक है। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप कोचिंग जाते हो तो वो भी अच्छी है, ठीक है, बट अगर आपको सिलेबस आपको खुद को एनालाइज करना पड़ेगा, आपकी जहां पढ़ते हो वहां को भी एनालाइज करना पड़ेगा कि आपको प्रॉपर वे से गाइडेंस मिल रही है कि नहीं मिल रही है। बाकी सिलेबस खुद को पता होना बहुत जरूरी है। तो आज हम इन्हीं दो टॉपिक के ऊपर इंपॉर्टेंट बात करेंगे। हर एक सिलेबस के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा क्या क्या आपको कवर करना है और उसमें से भी आप क्या क्या पहले कवर करोगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं मैथमेटिक्स की, यानी कि मैथ्स का जो मैक्सिमम का वीक होता है, ठीक है, स्पेशली गर्ल्स कैटेगरी में अगर बात करें तो इसमें सबसे पहले आपका आता है एवरेज, उसके बाद आता है discount, decimal and fraction, ratio and proportion, interest हो गया, डाटा इंटरप्रिटेशन हो गया, ठीक है, जो कि आप ना भी करें तो भी आपके लिए कोई ज्यादा बुरी बात नहीं है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा क्यों। रेशियो एंड टाइम हो गया, मिक्सचर एंड एलिगेशन हो गया, नंबर सिस्टम हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, परसेंटेज हो गया, होल नंबर हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, ठीक है, मैनुसरेशन होगी और फंडामेंटल अर्थमेटिक ऑपरेशन होगी। अब इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या चीज है जो आपको कवर करनी है, सबसे पहले प्रॉफिट एंड लॉस, ये चीज आपको पता होनी चाहिए क्योंकि इसमें से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। दूसरी आ गई परसेंटेज, फिर आ गया आपका टाइम एंड डिस्टेंस, चौथे पे आया आपका टाइम एंड वर्क, ठीक है, फिर आया आपका इंटरेस्ट, फिर आया आपका रेशियो एंड प्रोपोर्शंस और फिर आया आपका एवरेज, ठीक है। आप अगर मैथ की तैयारी कर रहे हो, आप बैठे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है, तो ये टॉपिक्स जो हैं आपको सबसे पहले फर्स्ट नंबर पर कवर करने हैं, ठीक है। इनमें से कोई भी पिकअप कर लीजिए जो आपको अच्छा लगता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने परसेंटेज पिकअप कर ली, परसेंटेज कीजिए, उसके बाद दूसरे टॉपिक पर आइए, ठीक है। तो ये चीज क्या है आपको पहले कवर करनी है, ठीक है। अब जो डाटा इंटरप्रिटेशन है, ठीक है, उसमें क्या होता है कि आपसे क्वेश्चन जो होते हैं वो रेशियो से रिलेटेड ही पूछे जाते हैं। आपको एक डाटा दे दिया जाता है, ठीक है, जो कि मैं बहुत रेयर अभी तक पूछे गए हैं डाटा इंटरप्रिटेशन के इंटरप्रिटेशन के, ठीक है। बट क्या होता है कि आपको पता है इस बार ऑनलाइन फॉर्म भरे गए हैं और हो सकता है कि थोड़ा बहुत आपके एग्जामिनेशन जो आपका क्वेश्चन पेपर आता है उसमें चेंज किया जाए, ठीक है। तो लेवल जो होगा वो थोड़ा हाई रखा जाएगा क्योंकि सभी एग्जाम्स के लेवल जो है उठाए जा रहे हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले आपको करना है ये टॉपिक्स कवर, ठीक है, अच्छे से प्रिपेयर करने हैं और इनकी क्वेश्चन को डेली प्रैक्टिस करना है। उसके बाद आप जो भी है डिस्काउंट वगैरह पे अदर जो टॉपिक बचे हैं उनके ऊपर जा सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज होगी आपके मैथमेटिक्स की जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इन जो आपके ये रेड वाले हैं इनसे क्वेश्चन हमेशा ही पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैंने इनको रेड में किया है। नेक्स्ट देख लेते हैं आपका रीजनिंग वाला सेक्शन, ठीक है। रीजनिंग में सबसे पहले बात करें तो क्लॉक्स एंड कैलेंडर्स आपको करने हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी डायरेक्शन, डायरेक्शन यानी कि एक लड़का आपका ईस्ट में जाता है, फिर आपका किसी डायरेक्शन में मुड़ जाता है, वहां फाइव किलोमीटर चलता है, फिर वो दूसरी डायरेक्शन में मुड़ जाता है, सिक्स किलोमीटर चलता है। इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं आपके डायरेक्शन के अंदर आते हैं, जिनको नहीं पता है तो वो करना है आपको। जजमेंट करनी है, कोई आपको जजमेंट से रिलेटेड, कोडिंग डी कोडिंग यानी कि भाई हम जैसे ए बी सी डी दे दिया आपको कि उसको लिखते हैं हम एल आई जे के, ठीक है, तो इसको नेक्स्ट आपके पास वर्ड दिया होगा, इसको क्या लिखेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आते हैं। ब्लड रिलेशन क्या आते हैं कि उसके चाचा की, मामे की, भतीजी की बेटी आपकी क्या लगी, तो इस तरह के क्वेश्चन। नंबर रैंकिंग कि एक पर्सन इससे दो, दूसरे नंबर पर खड़ा है और वो उससे चौथे नंबर पर है, तो उसकी रैंकिंग बताइए। अरेंजमेंट आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, और अल्फाबेट सीरीज। तो ये जो सेक्शन है जो रेड में है ये सबसे पहले आपको कवर करने हैं, क्योंकि इन्हीं से ही क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछे जाते हैं। फिर आपके पास टाइम बचता है तो आप नंबर सीरीज, डिसीजन मेकिंग, ठीक है, मैक्सिमम ये भी आप कर लोगे तो भी आपका मैक्सिमम कवर हो जाएगा, ठीक है। और मैथ की जो मैंने बताई वो भी आप कर लोगे तो भी आपका मैक्सिमम मैथ जो है कवर हो जाएगा, मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आ जाएगा, ठीक है। तो इन पर आपको पहले फोकस करना है, ठीक है।
नेक्स्ट देख लेते हैं, जनरल इंग्लिश की बात करें तो एंटोनिम सिनोनिम्स, ठीक है, जो कि आपको नहीं करने हैं, ठीक है। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो इंग्लिश का तो आप करते रहिए, डेली पढ़िए, कोई ना कोई वर्ड पढ़िए, उससे मीनिंग रखिए। बट अगर आप पर्टिकुलर चीज पर जाओगे कि आप बुक्स के थ्रू एंटोनिम सिनोनिम पढ़ रहे हो तो वो आपका एक तरह से टाइम वेस्ट है, क्योंकि आ, आप एक हजार पढ़ लीजिए, दो हजार पढ़ लीजिए, ठीक है, वर्ड बहुत सारे हैं, वो कहीं से भी दे सकते हैं, तो इनके ऊपर टाइम मत लगाइएगा। करेक्शन ऑफ सेंटेंसेज आती है, ठीक है, आपको करेक्शन करनी पड़ती है। सबसे इंपॉर्टेंट स्पेलिंग टेस्ट, आपके पास चार स्पेलिंग्स दी होती है और पूछा जाता है कि कौन सी करेक्ट है। ये चीज इंपॉर्टेंट है, आपको पता होनी चाहिए। ये तभी पता होगी जब आप एक चीज पढ़ोगे कि आपको डेली आप कुछ ना कुछ वर्ड पढ़ रहे हो, न्यूज़पेपर में से वर्ड निकाल रहे हो, या फिर आप ऑनलाइन सर्च कर रहे हो, कोई भी आप आर्टिकल पढ़ रहे हो, तो बजाय इसके कि आपको कोई वर्ड नहीं समझ आया आप उसको स्किप करें, तो आप थोड़ा टाइम लगा के उसको डिक्शनरी में सर्च करके, ऑनलाइन डिक्शनरी बहुत सारी है, उसमें सर्च करके उसका मतलब लिख लीजिए, ठीक है। तो ये चीज आपको आगे चल के बहुत बेनिफिशियल रहेगी। फिर आया phrases and one word substitution, ये चीज जो है ये आपको डेली करनी है, ठीक है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन यानी कि किसी चीज के लिए वन वर्ड, तो ये चीज आप दस से पंद्रह डेली पढ़ते रहिए, ठीक है, हो सके तो ज्यादा पढ़ लीजिए, क्योंकि इसमें याद करने का कोई मतलब नहीं होता, सिर्फ आपको देखना होता है, ठीक है। फिर ग्रामर में प्रेपोजिशन और आर्टिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है, क्योंकि यही आपसे मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है। प्रेपोजिशन यानी कि आप जैसे इन है और एट है, ठीक है, इसका यूज आप कहां कहां पर कर सकते हो। अगर आपको करेक्ट वे में पता है कि एट का यूज कहां पर किया जाता है और इन का कहां पर किया जाता है, तो आप उसको प्लेस कर पाओगे फिलिंग इन the blanks में, क्योंकि blanks filling in the blanks ही पूछे जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एट लगता है आपका स्मॉलर सिटी के साथ, अगर आप स्मॉलर सिटी की बात कर रहे हैं, स्मॉलर प्लेस की बात कर रहे हैं, स्मॉलर प्लेस की, तो आपका आ, लगता है एट, जैसे एट शिमला, एट सोलन, ठीक है। इन लगता है कंट्रीज के साथ, इन इंडिया, ठीक है, इन मलेशिया, ठीक है, इन साउथ अफ्रीका। तो ये चीज है, ये आपको पता होनी चाहिए प्रॉपर वे में, ठीक है। एट अगर आप किसी चीज की तरफ एम कर रहे हो, ठीक है, शाउट एट यानी कि किसी पर्टिकुलर चीज के ऊपर आप एम कर रहे हो, ठीक है, तो उसके साथ भी एट लगता है। तो इस तरह से आपको पूरी चीजें पता होनी चाहिए कि in, at, on, upon, beside कहाँ कहाँ पर यूज होता है, ठीक है, विद किस किस के साथ यूज होता है। तो ये होता है आपका प्रेपोजिशन का। तो ये चीजें आपको पता होना चाहिए, मैक्सिमम चीजें आपकी वहीं से कवर हो जाएगी। टेंसेस का आपको पता होना चाहिए कि टेंसेस कौन कौन से हैं, क्या क्या उसके रूल्स हैं। फिलिंग इन the blanks में आपका यही आता है कि प्रेपोजिशन और आर्टिकल्स के थ्रू जो है फिलिंग इन the blanks भरे जाते हैं। करेक्शन ऑफ सेंटेंसेस की कोई आपके पास सेंटेंस दिया जाएगा, ठीक है, तो उसको किस तरह से अरेंज करना है। कई बार क्या होता है, आपके पास वर्ड दिया जाता है, एक सेंटेंस दिया, फिर दूसरा सेंटेंस दिया, फिर तीसरा दिया, इनको अरेंज करो, अरेंजमेंट ऑफ the sentences. तो ये भी दिया जाता है कि पहला कौन सा आएगा, दूसरा कौन सा आएगा, तीसरा कौन सा आएगा, चौथा कौन सा आएगा, ठीक है जी। ये चीज होता है। एक रीजनिंग में और चीज भी आती है, आपके पास चार चार ऑप्शन दिए होते हैं, ठीक है, उनमें से आपको ऑड को आउट करना है, यानी कि तीन कौन से सेम है और चौथे को आपको आउट करना है। तो ये चीज जब आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपको आती रहेगी। तो इस चीज पे आप मेनली फोकस रखिएगा।
नेक्स्ट देख लेते हैं important section, most important section आपके पुलिस के लिए जो कि आपको करना ही करना है, ठीक है, और इससे क्वेश्चन आती हैं। इंटरनेशनल एंड नेशनल ऑर्गेनाइजेशन, जितनी भी इंटरनेशनल और नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, कब उनकी फाउंडेशन हुई थी, ठीक है, और उनका हेड कौन है, इस चीज के बारे में आपको जरूर करना है। मेन मेन बुक्स और ऑथर्स, ठीक है, science innovation and discovery, science का सेक्शन मैंने यहीं पर आपका कवर कर दिया है, ठीक है, कितनी उसमें इन्वेंशंस है, डिस्कवरीज हुई है, ठीक है, उसके अलावा आपके डिजीजेस वगैरह कौन कौन सी होती है, विटामिन कौन कौन से होते हैं, इस चीज पे आपको मेन फोकस करना है। कंट्रीज और कैपिटल्स एंड साथ में करेंसी, किस कंट्री की कौन सी कैपिटल है और उसकी करेंसी क्या है, ये आपको करना है। करंट अफेयर नेशनल और इंटरनेशनल ये सभी आ जाते हैं आपके एचपी प्लस नेशनल। इनमें देखिए करंट अफेयर की अगर बात करूं तो पर्सन इन न्यूज, कौन कौन से इंपॉर्टेंट आपकी नियुक्तियां हुई है, अवार्ड कौन कौन से मिले हैं जो यहाँ पर मैंने डाल ही दिया है, ठीक है, और फाइनेंशियल और इकोनॉमिकल न्यूज, इंपॉर्टेंट डेज, ठीक है, अप्रोक्स आपको सिक्स्थ मंथ के तो इंपॉर्टेंट डेज पढ़ ही लेना है। बजट आपको पता होना चाहिए, ठीक है, एब्रीवेशंस यानी कि किसी की फुल फॉर्म, वो चीज आपके, और स्पोर्ट्स से रिलेटेड हर चीज, यानी कि कौन सा अवार्ड है, रिसेंटली किसको दिया गया है, रिसेंटली स्पोर्ट्स से रिलेटेड कौन सी न्यूज है, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। क्योंकि देखिए अस्सी नंबर का पेपर होगा, ठीक है, अस्सी मार्क्स में से आपके जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो बहुत सोच समझ के पूछे जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपके पास दो सौ क्वेश्चन आने हैं, आपके पास अस्सी क्वेश्चन आने हैं, तो अस्सी क्वेश्चन में से आप लगा लीजिए अंदाजा कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बट आप अस्सी में से ये भी नहीं कर सकते अगर आप ऊपर ऊपर से पढ़ लीजिए, क्योंकि वैसे भी जो है आपका लेवल जो है वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है, तो थोड़ा आपको सोच समझ के अच्छे से प्रिपेयर करना होगा, ठीक है। तो मेन मेन चीजें आपको सारी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन आपको कवर करना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं इंडियन जीके में। इंडियन जीके में सबसे पहला है सोलर सिस्टम, जो कि मोस्टली लोग स्किप कर देते हैं, ठीक है। सूर्य, उसके निकट का ग्रह, ठीक है, नीला ग्रह, गर्म ग्रह कौन सा है, चमकीला कौन सा है, ठीक है, किसके सबसे ज्यादा उपग्रह है, ठीक है, उपग्रहों के नाम, तो ये चीजें आपको सबसे पहले पता होनी चाहिए। फिर आपका हो गया रिवर्स हो गए, माउंटेन्स हो गए, लेक्स हो गई, इनके बारे में आपने पढ़ लेना है। हिस्ट्री में आपके पास ऑल थ्री, यानी कि सबसे प्राचीन, मिडवेल और मॉडर्न। मॉडर्न में जैसे आपके वायसराय वगैरह हो गए, ठीक है, और उसमें ग्रंथ वगैरह हो गए सबसे प्राचीन में, तो ये चीजें मिडवेल में आपके वंश जो थे वो कौन कौन से थे, विजयनगर से थे, तो इनमें एक एक लाइन मेन मेन चीजें आप एमसीक्यूज वगैरह पढ़ सकते हो, ठीक है। पॉलिटी में आर्टिकल, अनुच्छेद सबसे इंपॉर्टेंट, कौन सा अनुच्छेद किससे रिलेटेड है, और ऑल अबाउट गवर्नमेंट, जैसे कि प्रेसिडेंट आपका हो गया, ठीक है, गवर्नर हो गया कि इसकी एज क्या होती है, गवर्नर की क्या होती है, राज्यसभा होगी, लोकसभा होगी, कितने मेंबर की एज होती है, कितना कार्यकाल होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें आपका, थोड़ा थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर से लोकगीत, लोकनाट्य, ये चीजें। फर्स्ट एंड न्यू, सबसे पहला जैसे संविधान सभा का निर्माण कब हुआ था, सबसे पहले प्रधानमंत्री कौन थे, ये चीजें सारी फर्स्ट एंड जो लेटेस्ट है इससे रिलेटेड वो आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये चीजें अगर आप कवर कर लोगे तो आपके चांसेस बहुत ज्यादा हैं कि आपकी नॉलेज बहुत बिल्ड हो जाएगी और आपके कॉन्फिडेंस लेवल भी जो है वो हाई हो जाएगा।
नेक्स्ट देख लेते हैं himachal gk, ठीक है। अब मैं बिल्कुल अगर डिटेल में बिल्कुल कवर करता तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, पर I think आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। हिमाचल की बात करें तो रिवर्स, माउंटेन्स, ग्लेशियर और पीक्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और इसमें पूछा ही जाता है। आर्ट एंड कल्चर की बात करें तो टेम्पल्स, ठीक है, ये वगैरह आपके लोक गीत हो गए, लोक नाट्य हो गए, ठीक है, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी आपको पता होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट मूवमेंट, धामी गोलीकांड कब हुआ था, ठीक है, कौन सी सभा कब बनी थी, ये चीजें। History only important point, history में देखिए आपको ज्यादा फोकस नहीं करना है हिमाचल की, सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट ही डिस्कस करने हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर अंग्रेजों ने किस किस रियासतों पर कब कब आक्रमण किया था और सिखों ने कब कब किया था, गोरखों ने कब कब किया था, ये चीज। किस रियासत की स्थापना किसने करी है, ठीक है, उसका फाउंडर कौन है और उसका फर्स्ट और लास्ट राजा कौन था, ठीक है। तो ये चीजें अगर आप कवर कर लोगे तो भी हिस्ट्री में बहुत है। और वैसे हिस्ट्री को आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज है लास्ट में कवर कीजिएगा, ऑल सेक्शन आपको पहले कवर करना है। फिर मिसलिनियस में आपसे स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, थोड़े मिसलिनियस आपको ही पता होंगे, स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो गए, बाकी जो भी बचता है वो आपको इसके अंदर कवर कर लेना है। बट पहले अगर आप ये कवर कर लोगे, बजट और इकोनॉमिक सर्वे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कितनी ग्रोथ रही है, कितनी क्या रही है, ठीक है, वो चीज सबसे पहले। और हिस्ट्री आप सबसे लास्ट में करोगे, चाहे वो हिमाचल की हो चाहे वो इंडियन जीके की, ठीक है, क्योंकि हिस्ट्री में बहुत मतलब आपका प्रेशर एग्जर्ट होता है माइंड के ऊपर, क्योंकि बोरिंग सी होती है। तो एटलीस्ट आपको ये कॉन्फिडेंस रहेगा कि बाकी सब्जेक्ट मुझे, बाकी सारे मेरे को चैप्टर आते हैं, एक सिर्फ हिस्ट्री रहेगी। अगर आप सबसे पहले हिस्ट्री पढ़ोगे तो अगर आपको समझ नहीं आई तो एक चीज आपके माइंड में ये रह जाएगी कि हिस्ट्री अभी मेरा सब, सारा सिलेबस पढ़ा है, हिस्ट्री ही मुझसे अभी तक कवर नहीं हो रही, ठीक है। तो ये चीजें हैं, आप लास्ट में हिस्ट्री को कवर कीजिएगा। तो बात करते हैं अब हिंदी की। हिंदी में सर्वनाम है, संज्ञा है, शब्द है, विशेषण है, भाषा है, शुद्ध शब्द है, विलोम शब्द है, पर्यायवाची शब्द है, मुहावरे है और संधि है। ये सारे अगर आपने कर लिया, ठीक है, तो हिंदी में से अगर आपके दस क्वेश्चन आते हैं तो आपके नाइन जरूर करेक्ट होंगे और एट भी होंगे, ठीक है। मैंने पहले भी जो हिंदी की वीडियो बनाई थी उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन आए थे और इस बार भी हिंदी की आपको अच्छे से तैयारी करवाई जाएगी, वैसे सभी की करवाई जाएगी, ठीक है। आप चैनल के साथ जुड़े रह सकते हैं, ठीक है। इंग्लिश हो गया आपका, मैथ हो गया, हिंदी हो गया, सब रीजनिंग वगैरह सबकी तैयारी आपको करवाई जाएगी, ठीक है। तो ये चीजें होंगी आपकी सारी। बाकी कमेंट करके आप बता दीजिएगा कि कौन से सेक्शन से शुरू करें। वैसे मेरा मानना है कि हिंदी से शुरू करें, क्योंकि हिंदी में बहुत से लोग लटकते हैं, या फिर रीजनिंग हो गई आपकी वहां से, या फिर आपकी इंग्लिश हो गई, बता दीजिएगा कमेंट करके, ठीक है। तो ये ही जो है थोड़े बहुत आपको हिंदी में कवर करने हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं how to prepare in best way. अब आपको पता लग गया कि पूरा सिलेबस क्या है, ठीक है, बट अगर आपको ये नहीं समझ आया कि आपको किस तरीके से पढ़ना है और क्या करना है तो आपका वो चीज बेकार है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने अप्रोक्स पांच पॉइंट फाइंड आउट किए हैं, ठीक है, जिन पर अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करो, फोकस करो, तो आपका एग्जाम जरूर निकलेगा। सबसे पहला फोकस एट वीक पॉइंट।
देखिए सभी की एक कमजोरी होती है, किसी का मैथ कमजोर होता है, ठीक है, किसी की इंग्लिश होती है, किसी की रीजनिंग होती है और किसी की हिंदी होती है, क्योंकि हिंदी में उनको नहीं आता है, ठीक है। तो सबसे पहले अपना वीक पॉइंट फाइंड आउट करो। इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं होती है कि आप अपना वीक पॉइंट बता दोगे या मेरे को ये नहीं आता है, ठीक है। अगर आपको मैथ नहीं आता तो सिंपल सा बात है, उस पर वर्क करो सबसे ज्यादा, ठीक है। सबसे पहले सबसे ज्यादा उस पर वर्क करो, क्योंकि वो चीज आपको एग्जाम में नीचे धकेल सकती है, ठीक है। यही होता है क्योंकि मैक्सिमम लोग एग्जाम अच्छा करते हैं, किसी का मैथ वीक होता है तो मैथ के क्वेश्चन नहीं करते हैं, और किसी ने मैथ के बहुत एक एक नंबर जो है आपके लिए इंपॉर्टेंस रखता है, तो हर सेक्शन में आपको अपना बेस्ट देना है, ठीक है। किसी की इंग्लिश होती है तो इंग्लिश पे वर्क करे, रीजनिंग कम है तो रीजनिंग पे वर्क करे, हिंदी है तो हिंदी पे वर्क करे। जो आपका सब कम है, बिल्कुल आपको लगता है कि मेरा ये वीक है, उस पर आपको सबसे पहले वर्क करना है, ठीक है। फिर है रिवीजन। ये होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन जो आपके एग्जाम में आपके मार्क्स को हाई पहुंचाता है। रीजन क्या है मैक्सिमम का फेल होने का या नहीं क्लियर होने का कि रिवीजन नहीं करते। आपने एक बार पढ़ लिया और आप उसको छोड़ देते हो, ठीक है। रिवीजन अगर आपको बिल्कुल मेमोरी आपकी बिल्कुल आपको लगता है कि मेरी मेमोरी नहीं है, मुझे याद नहीं रहता है, तो दूसरे दिन आपको रिवीजन करनी है। फॉर एग्जाम्पल आज आपने पढ़ा पॉलिटी का अनुच्छेद, ठीक है, तो अगले दिन नेक्स्ट चैप्टर पढ़ने से पहले क्या करना है, आपने उसको रिवाइज करना है। रिवाइज का मतलब ये नहीं होता कि आप दोबारा रटने लग जाओ, सिंपल सा है कि उसको एक बार देख लीजिए कि क्या क्या मैंने पढ़ा था, ये रिवीजन होता है, ठीक है। तीसरी चीज है, अगर आपकी मेमोरी अच्छी है तो आप जो है हफ्ते के अंदर जो है उसको रिवाइज कीजिए, ठीक है। दूसरे दिन या फिर तीसरे दिन या फिर हफ्ते के संडे के दिन आप उसको रिवाइज कर सकते हो, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। फिर आता है previous year papers. Previous year paper को जरूर एनालाइज कर लीजिए कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, और उनको जरूर से पढ़ लीजिए। Cover each subject every day. आपको हिंदी हो गई, इंग्लिश हो गई, आपकी साइंस हो गई, आपकी रीजनिंग हो गई और मैथ हो गई, ठीक है। ये सब्जेक्ट जो है आपको इंपॉर्टेंट डेली कवर करना है। अपना टाइम बना लीजिए कि आप मेरे को इतने से बजे इतने बजे तक ये इंग्लिश पढ़नी है, इतने बजे तक साइंस पढ़नी है। अगर ऐसा करोगे कि पहले हिंदी पढ़ लेता हूँ हफ्ते तक फिर साइंस पढ़ूंगा, तो ऐसे नहीं काम चलने वाला, ठीक है। तो हर सब्जेक्ट को आपको इंक्लूड करना पड़ेगा। बेशक आप एक घंटे पढ़िए, ठीक है, तो आप हिंदी एक घंटे पढ़ लीजिए, साइंस पढ़ लीजिए, इंग्लिश पढ़ लीजिए, तो वो चलेगा, ठीक है। फिर है डेली प्रैक्टिस। देखिए मैथ की अगर बात करें और रीजनिंग की बात करें तो उसमें डेली प्रैक्टिस ही होती है, ठीक है। बिना प्रैक्टिस के आप मैथ और रीजनिंग नहीं निकाल सकते। ये उनके लिए है जिनको मैथ और रीजनिंग कमजोर लगता है, ठीक है। ये लाइन आपको पता ही होगी, practice makes a man perfect, ठीक है। प्रैक्टिस आदमी को परफेक्ट बनाती है। तो अगर आप प्रैक्टिस करोगे, आपको बिल्कुल मैथ नहीं आती, रीजनिंग नहीं आती, तो आप आज से प्रैक्टिस करना शुरू करोगे ना, तो अप्रोक्स वन मंथ बाद आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। बट अगर आप पहले ही सोच लोगे कि मुझे तो नहीं आती है, ठीक है, तो यार फिर नहीं होने वाला है किसी भी एंगल से, ठीक है। अगर आपको लगता है मैथ, अगर आपको लगता है मेरे को बिल्कुल भी नहीं आता और आज से आप शुरुआत करो, तो प्रैक्टिस कीजिए, डेली क्वेश्चन को करने की कोशिश कीजिए, बुक ले लीजिए। मैं आगे आपको बुक्स के नाम बताऊंगा अभी, ठीक है, कि कौन कौन सी बुक्स आपको लेनी है, तो वो बुक्स ले लीजिए, प्रैक्टिस कीजिए अच्छे से, ठीक है। और उसके बाद क्या है कि जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो एक दिन आपका ऐसा भी आएगा कि आपको अच्छे से तैयारी हो जाएगी, ठीक है। पहले पांच सात दिन दस दिन आपको ऐसा लगेगा कि बहुत बोरिंग हो रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, बट आपको प्रैक्टिस नहीं छोड़नी है, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देखिए, पूजा पाठ मैक्सिमम लोग करते हैं, ठीक है, स्पेशली अगर गर्ल्स की बात करें, बॉयज भी करते हैं मैक्सिमम, बॉयज को क्या होती है, चालीसा याद होती है, ठीक है। चालीसा, कोई भी हनुमान चालीसा, शिव चालीसा, जो भी आप ले लीजिए, ठीक है। और आरती वगैरह जो आप गाते हो, ठीक है, एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं, आप इसको ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो आप गाते हो, ठीक है, आपने वो आपको पूरी पूरी याद होती है, मैक्सिमम को चालीसा वगैरह भी याद होती है, ठीक है। वो क्यों है, रीजन क्या है उसका, ठीक है। चालीसा तो ऑब्वियस बात है आपकी मैक्सिमम तो इस ऐसी लैंग्वेज में होती है, ठीक है, जो आपकी समझ से थोड़ी बाहर है, बट फिर भी आपको बिना किसी उसके पूरी पूरी याद होती है। उसका एक ही रीजन होता है, प्रैक्टिस। आप प्रैक्टिस करते हो, ठीक है, आप समझते नहीं हो उस चीज को, आप सिर्फ डेली प्रैक्टिस कर रहे हो उस चीज की, तब भी वो आपको याद होती है। तो ये चीज हर जगह अप्लाई होती है, ठीक है, कि याद कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपको एक ना दिन वो चीज बिल्कुल माइंड में सेट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैथ्स और रीजनिंग की बात नहीं है, आप ऐसे सभी जगह पर जो है वर्क कर सकते हैं। बट जीके में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि बेसिक अपने जरूर क्लियर कर लीजिए, ठीक है। बेसिक क्लियर होंगे तो आपको हर चीज अच्छे से समझ आएगी, ठीक है। मैं इसको वॉश कर लेता हूँ, उसके बाद बात करते हैं बुक्स की। I hope आपको ये समझ आ गया होगा किस तरह से आपको तैयारी करनी है। इस तरह से चलोगे तो जरूर आप कामयाब होंगे, ठीक है। और अगर आप कोचिंग नहीं जा सकते हो तो GK STUDY को आप जरूर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि सीरीज यहाँ पर आपकी पुलिस की शुरू होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छे से आपकी तैयारी होगी, जितना मुझसे बनता है मैं आपके लिए करूंगा, बाकी आपको सेल्फ स्टडी जरूर करनी है, ठीक है। तो साथ मिलकर चलेंगे, आपको जरूर सक्सेस मिलेगी। बुक्स की बात करते हैं, हिमाचल के लिए आपकी हिमाचल दर्पण होगी, ठीक है, इसके लिए बहुत है, ठीक है, ज्यादा डिटेल में आपको जाने की जरूरत नहीं है। दूसरी आपकी अगर बात करें इंग्लिश की, तो सबसे पहले आप ले लीजिए इंग्लिश ग्रामर, ठीक है, या फिर आप ले लीजिए ल्यूसेंट की इंग्लिश, ठीक है। इंग्लिश ग्रामर अगर आप बेसिक से बिल्कुल पढ़ना चाहते हैं, वैसे आपको ल्यूसेंट से भी मिल जाएगा, ठीक है। और तीसरी बात करें मैथ की, तो मैथ की आर एस अग्रवाल की आती है, वो मैथ की ले लीजिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगी। और आर एस अग्रवाल की ही जो है रीजनिंग की आती है। रीजनिंग में जो मैंने आपको टॉपिक बताई एक बार वो चेक कर लीजिएगा, आर एस अग्रवाल ही है I think, है ना, तो एक बार उसको टॉपिक्स को जरूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है, उसमें फिर उसको बाय कर लीजिएगा। हिंदी की बात करें तो सबसे पहले आपको ग्रामर हिंदी की किसी भी टेंथ वगैरह के आपको कोई बहन भाई उसमें पढ़ते हैं, ठीक है, या कोई पड़ोसी, तो उसकी हिंदी ग्रामर उठा लीजिए, वहां से अपने बेसिक क्लियर कर लीजिए, ठीक है। अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते तो सेल्फ स्टडी तो आपको करनी पड़ेगी, साथ साथ GK STUDY को जरूर फॉलो कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीजें मिलेगी, हिंदी ग्रामर से लेकर सभी कुछ आपको करवाया जाएगा, मॉक टेस्ट आपके लिए लाए जाएंगे। बट एक चीज याद रखिएगा, सेल्फ स्टडी के बिना कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करते हो, ठीक है, तो आपका एग्जाम चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। देखिए वीडियोस जो मैं बनाता हूँ वो आपकी होती है प्रैक्टिस के लिए, आपने पढ़ लिया तो आप यहाँ पर उसको रिवाइज कर सकते हो, या फिर आपको कोई चीज नहीं आती है तो आपको पढ़ सकते हो, बट आपको घर पर प्रैक्टिस जरूर करनी पड़ेगी, ठीक है। तो प्रैक्टिस कीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए, तैयार हो जाइए, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कुछ भी डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.